Hello friends, welcome back to my channel learning with shweta. उम्मीद करती हूँ दोस्तों आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों ये है पेपर 16/10/2022 का, जो कि सेकंड शिफ्ट में हुआ था। तो मैं जो आज का लेके आई हूँ वीडियो, उसमें मैं आपको सभी क्वेश्चंस बताऊंगी कि किस लेवल के क्वेश्चंस आते हैं आपके यूपी pet एग्ज़ाम में, जो कि लास्ट ईयर हुआ था। उसमें दो शिफ्ट्स, चार शिफ्ट्स थी और दो दिन एग्ज़ाम्स चले थे। तो मैं वन बाय वन हर वीडियो में कैसा एग्ज़ाम पेपर आया विद official answer key आपके साथ इसको डिस्कस करूंगी। तो पहला हमारा क्वेश्चन है, हड़प्पा के एक बंदरगाह का नाम लिखिए। तो इसका सही आंसर है लोथल। जैन धर्म का सबसे महत्वपूर्ण मौलिक सिद्धांत है, तो इसका आंसर है अहिंसा। निम्नलिखित में से किस शासक के दरबार में बहुत से विद्वानों को नवरत्न के रूप में अलंकृत किया गया था? तो इसका सही आंसर है चंद्रगुप्त द्वितीय। दिल्ली सल्तनत के निम्नलिखित राजवंशों में से किसने सबसे कम अवधि तक शासन किया? तो इसका आंसर है खिलजी। डलहौजी ने भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के लिए डैश अवध को कब्जे में लिया, तो हड़प नीति के माध्यम से। निम्नलिखित में से किनके द्वारा 1857 की क्रांति की शुरुआत की गई थी? तो इसका आंसर है सिपाहियों। बंगाल में डैश आंदोलन के दौरान तिरंगा झंडा लाल, हरा और पीला डिजाइन किया गया था, तो इसका आंसर है स्वदेशी। खलीफा की अस्थायी शक्तियों की रक्षा के लिए मार्च डैश में बॉम्बे में एक खिलाफत समिति का गठन किया गया था, तो इसका आंसर है 1919। भारत सरकार अधिनियम 1935 के अनुसार मुख्य न्यायाधीश के साथ कितने न्यायाधीशों की नियुक्ति की गई थी? तो इसका आंसर है 6। निम्नलिखित में से कौन सी घटना की प्रतिक्रिया में भारत छोड़ो आंदोलन चलाया गया था? तो इसका आंसर है क्रिप्स मिशन की विफलता। अरावली पर्वत श्रेणी में सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? तो इसका आंसर है गुरु शिखर। ग्रीष्मकाल में उत्तरी मैदानों में बहने वाली पवन कहलाती है लू। भारत की मानक याम्योत्तर रेखा है 82 डिग्री 30 मिनट पूर्वी देशांतर। उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से किस जिले में नैमिषारण्य तीर्थ स्थान अवस्थित है? तो इसका सही आंसर है सीतापुर। कौन सा सबसे ऊंचा भारतीय शिखर है? तो इसका सही आंसर है कंचनजंगा। नई आर्थिक नीति को सामान्यतः विकास के डैश मॉडल के रूप में भी जाना जाता है, तो इसका सही आंसर एलपीजी। कोई भी कंपनी एक सरकारी कंपनी है यदि उसमें कम से कम डैश प्रतिशत पूंजी सरकार के अधिकार में होती है, 51%। हॉलमार्क लोगों का उपयोग निम्न में से किसके लिए होता है? तो जेवर में होता है। डैश कृषि तथा ग्रामीण क्षेत्रों को वित्त पोषण करने वाली एक केंद्रीय या शीर्ष संस्था है, नाबार्ड। 1991 के आर्थिक सुधारों को निम्न में से किस समस्या की ओर ध्यान दिया गया था?
इसका आंसर है विदेशी मुद्रा भंडार के संकट। निम्न में से कौन सा अनुच्छेद धन विधेयक को परिभाषित करता है? तो इसका सही आंसर है अनुच्छेद 110। वे आदर्श हैं जिन्हें राज्य को नीतियों का निर्माण करते समय ध्यान में रखना चाहिए। तो इसका सही आंसर है राज्य के नीति के निदेशक सिद्धांत। भारत में से किसने मौलिक कर्तव्यों को उल्लेखित किया गया है? सॉरी, निम्न में से किसे मौलिक कर्तव्यों को उल्लेखित किया गया है? भाग चार के काम में हमारे मौलिक कर्तव्य बताए गए हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 343 किसके बारे में है? तो यह संघ की परिभाषा को बताते हैं। निम्न में से कौन सी सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति की सही आयु है? पैंसठ वर्ष। निम्न में से कौन सा इंद्रधनुष के सात रंगों में से एक रंग नहीं है? सफ़ेद। निम्न में से किस गैस को ग्रीन हाउस गैस के रूप में नहीं जाना जाता है? आर्गन। वॉशिंग सोडा किसका प्रचलित नाम है? सोडियम कार्बोनेट का। ओजोन होल किससे संबंधित है? समताप मंडल में ओजोन परत की मोटाई में कमी से। पौधे अपने पोषक तत्व मुख्यतः कहाँ से प्राप्त करते हैं? मिट्टी से। दोस्तों ये आप मैथ का क्वेश्चन देख सकते हैं, इसे मैं स्किप कर रही हूँ। इसके लिए मैं अलग से एक वीडियो लेके आऊँगी जिसमें आप, मैं आपके सभी क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाऊंगी। तो आप क्वेश्चन का बस लेवल देख लीजिए कि किस लेवल के मैथ्स के क्वेश्चंस आते हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। एवरेज के क्वेश्चंस आते हैं, सिंप्लीफिकेशन के आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्कृत शब्द अली अली शब्द युग्म का सही अर्थ क्या है? तो अली मिस होता है भौरा और अली मिस होता है सखी। नागर का पर्यायवाची शब्द है चतुर। सन्यासी का विलोम शब्द है गृहस्थ। कोल्हू का बैल होना का अर्थ है बुरी तरह काम में लगे रहना। अब दोस्तों ये पैसेज आया है आपका english का और इससे आपके क्वेश्चंस पूछते हैं। अब क्वेश्चंस में क्या पूछते हैं, एक दो क्वेश्चंस तो आपके इस पैरा से रिलेटेड होते हैं और एक दो इनमें आपसे एंटोनिम सिनोनिम भी पूछ लेते हैं कि जैसे देखिए इसमें पूछा गया रैंडम का, इसमें क्या होगा सिनोनिम, तो एक्सीडेंटल। ब्यूटीफुल का इसमें एंटोनिम क्या हो सकता है, तो अगली। और बाकी दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन आपके इससे पूछ देते हैं। वन वन सब्सटीट्यूशन पूछ दिया, sensitiveness to the action of a particular food, तो ये क्या होता है, एलर्जी। तो ये पैरा से ही रिलेट करके आपसे क्वेश्चंस पूछ लेते हैं वोकैब के। आप ये देख सकते हैं, आप चाहे तो उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इस पैरा का और आराम से बाद में रीड कर सकते हैं। नेक्स्ट है, फाल्गुनी की ओर इशारा करते हुए हार्दिक ने कहा, इनके इकलौते भाई का पुत्र मेरी पत्नी का भाई है। फाल्गुनी किस प्रकार हार्दिक से संबंधित है? तो ससुर की बहन। ये आपका रीजनिंग का क्वेश्चन आ गया, ये आपके रीजनिंग का क्वेश्चन आते हैं। इसमें असंगत का चयन करना है, फिर घड़ी का क्वेश्चन आ गया है, फिर कथन और निष्कर्ष का क्वेश्चन आ गया है, फिर आपका कोडिंग का आ गया है क्वेश्चन, तो आप ये देख सकते हैं। नेक्स्ट है भारतीय तकनीकी एम एम ई हेतु निवेश को, को आकर्षित करने के लिए नास्कॉम ने सरकार की एजेंसी के साथ साझेदारी की है। तो किसके साथ की है? ऑस्ट्रेलिया के साथ। ये आपका करंट अफेयर का क्वेश्चन हो गया। डैश सरकार के स्वामित्व वाली रोसाटोम ने हाल में ही भारत में कुडनकुलम संयंत्र को दीर्घ ईंधन चक्र वाले उन्नत एन ईंधन की आपूर्ति की है। तो इसका आंसर है रूस। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम एन एफ एस ए के राज्य रैंकिंग सूचकांक में सामान्य श्रेणी के राज्यों में डैश राज्य शीर्ष पर है। तो इसका आंसर है उड़ीसा। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद स्मृति पुरस्कार निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में संबंधित है? तो इसका आंसर है लोक प्रकाशन। निम्न में से किस राज्य में भारत के प्रथम अमृत सरोवर का उद्घाटन किया गया है? उत्तर प्रदेश। निम्नलिखित में से किस राज्य में हाल ही में यूरेनियम खनन भंडार पाए गए हैं? राजस्थान। निम्नलिखित में से किस राज्य में दीमापुर में केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर द्वारा कृषि और किसान कल्याण के लिए शहद परीक्षण प्रयोगशाला शुरू की गई? नागालैंड। निम्नलिखित में से किस कंपनी के उद्योग प्रथम वैश्विक स्वास्थ्य देखभाल योजना शुरू की गई है? Bajaj Allianz general insurance. Wearable ATM cards और ऑफलाइन यूपीआई किस कंपनी द्वारा लॉन्च किया गया है? एसमनी। निम्नलिखित में से कौन से भारत के दो पड़ोसी द्वीप देश हैं? तो श्रीलंका और मालदीव। निम्नलिखित में से कौन सी ओमान की राजधानी है? मस्कट। निम्नलिखित, आप देखिए दोस्तों, ये जो ओमान की राजधानी इन्होंने मस्कट पूछी है, तो मैं इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बना चुकी हूँ जिसमें मैंने आपको राजधानियाँ भी बताई हैं और करेंसी भी बताई है कि वहाँ पे मुद्रा कौन सी चलती है। तो आपको अगर नहीं आता है तो आप जाके उस वीडियो को प्लेलिस्ट में देख सकते हो। ये है pet स्पेशल, pet 2023, pet स्पेशल 2023 करके मैंने बनाया है प्लेलिस्ट, आप उस पर जाकर से देख सकते हैं। निम्नलिखित में से डैश एक केंद्र शासित प्रदेश की राजधानी नहीं है, आइजॉल। निम्नलिखित में से कौन लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे? गणेश मावलांकर। भारत में एक अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो एक मई को। निम्नलिखित में से किस शहर को राजस्थान का सफ़ेद शहर कहा जाता है? उदयपुर। संगाई महोत्सव निम्नलिखित में से किस राज्य में आयोजित किया जाता है? मणिपुर। संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है बेसबॉल। निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने हिंद स्वराज की पुस्तक लिखी है? महात्मा गांधी ने। हरित लेखांकन का अर्थ है डैश के आकलन के ध्यान रखते हुए देश की राष्ट्रीय आय का मापन, प्रदूषण एवं पर्यावरण हानि, ग्रीन अकाउंटिंग इसे कहते हैं हरित लेखांकन को। नेक्स्ट ये आपका हिंदी में पैराग्राफ दिया गया है, इससे आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो पैराग्राफ का तो आपको जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आएगा। आप ये देख सकते हैं कि किस तरीके का पैराग्राफ आता है, बहुत बड़ा पैराग्राफ नहीं आता है, इसलिए आपको बिल्कुल भी पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, आप आराम से इसे सॉल्व कर सकते हैं। तो दो पैराग्राफ आते हैं जिसके अंदर पाँच पाँच क्वेश्चन आते हैं, पाँच पाँच नंबर को लेके आप इन्हें आराम से कर सकते हैं।
अब ये आपकी मैथ की आ गई है, मैथ्स की टेबल वगैरह आ गई है। इसके लिए दोस्तों मैं आपके लिए अलग से बनाऊंगी वीडियो, आप चाहे तो इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और ये आपके क्वेश्चन है, आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए कि इस लेवल के क्वेश्चंस आते हैं। नेक्स्ट वीडियो जो मैं बनाऊंगी उसमें मैं आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करके बताऊंगी। ये आ गया आपका चार्ट वाले क्वेश्चंस, ये ग्राफ वाले, और इसी के साथ आपका question paper ख़त्म होता है। तो दोस्तों इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य ये था कि आप लोग जान सकें कि पीटी के एग्ज़ाम में कौन से लेवल के क्वेश्चंस आते हैं, ताकि आप अपनी प्रिपरेशन उस लेवल पे की जाए। इस, इस चैनल पे आपको यूपी।